हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का MAINS MASTER SERIES में। I hope आप सभी की प्रीलिम्स की प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी। आज हम देखेंगे MAINS में हिस्ट्री के क्वेश्चंस को कैसे डील करते हैं। मेनली आज हमने दो क्वेश्चंस के थ्रू कुछ अप्रोचेस को अप्लाई किया है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप सबने देखा ही होगा कि MAINS में बैटल से क्वेश्चंस बनते ही बनते हैं, या फिर रिवोल्ट है, ट्राइबल रिवोल्ट है, पीजेंट रिवोल्ट्स है। तो हमने एक बैटल का थीम दो क्वेश्चन पकड़ा हुआ है। तो आज हम देखेंगे कि इन सारे क्वेश्चन में आपको कौन-कौन सी अप्रोच लगानी है। तो सबसे पहले हमारी अप्रोच है स्वाट अप्रोच। इसका फुल फॉर्म है strength, opportunities, weakness, threats. Hindi में देख सकते हैं आप, स्ट्रेंथ का मतलब क्षमता, वीकनेस मतलब निर्बलता, अपॉर्चुनिटीज़ मतलब अवसर, मौके, थ्रेट्स यानी कठिनाई, समस्याएँ। आप इस अप्रोच को तब लगाइए जबकि दो पार्टीज़ हों या फिर दो इंडस्ट्रीज़ हों, एक जीत रही है, दूसरी हार रही है, एक ग्रो कर रही है, एक का डाउनफॉल हो रहा है, तो आपको इसमें कंपैरिजन करना है। तो आप इस स्वैट एनालिसिस वहाँ आसानी से लगा सकते हैं। फिर हम देखते हैं कि किसी भी बैटल या वॉर को जीतने के लिए क्या सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर होते हैं। आप यहाँ पास वीडियो पॉज करिएगा और अपने मन में ही इन पॉइंट्स को सोचने का कोशिश करिए कि अगर आपको कोई बैटल, बैटल या वॉर जीतना है तो क्या-क्या इम्पोर्टेंट फैक्टर्स हो सकते हैं। चलिए वो फैक्टर्स हम देखते हैं। सबसे पहला इम्पोर्टेंट फैक्टर है कि आपके वॉर का एम क्या है। कुछ सोशल एम होगा, पॉलिटिकल एम है, इकोनॉमिक एम है। और इसमें आप देखेंगे कि वॉर का एक सिंगल एम है या फिर मल्टीपल एम है, जैसे कि ट्रेड रिलेटेड हो सकता है, रिलीजन रिलेटेड हो सकता है, या फिर इनमी की प्रॉपर्टी को जीतना, ये कुछ आपके एम हो सकते हैं। फिर दूसरा फैक्टर है इम्पोर्टेंट है इंफ्रास्ट्रक्चर। इंफ्रास्ट्रक्चर मैं हमेशा डिवाइड करता हूँ दो पार्ट में, सॉफ्ट इंफ्रास्ट्रक्चर, हार्ड इंफ्रास्ट्रक्चर। अब सॉफ्ट में जब बात करेंगे तो हम यहाँ पास देखें कि आर्मी का नेचर कैसा है, कि फाइटिंग ग्रुप आपका कैसा है, उसका स्ट्रक्चर कैसा है, यूनिफाइड है कि नॉन यूनिफाइड है। अब सोल्जर पे जाएंगे तो सोल्जर क्या है, कि रेगुलर सोल्जर हैं, सैलरीड हैं, स्किल्ड है, ट्रेंड है, डिसिप्लिन्ड है या नहीं है। फिर इसमें आप लीडरशिप क्वालिटी देखेंगे, अच्छे लीडर आपके पास हैं या नहीं हैं। हार्ड इंफ्रास्ट्रक्चर में जब आप देखेंगे तो मेनली इसमें वेपन से रिलेटेड बात करेंगे हम कि आपके वेपन्स जो है मॉडर्न है या कि नहीं है, उनमें कितना एडवांस टेक्नोलॉजी यूज हो रहा है कि नहीं हो रहा है। फिर हार्ड को आप लॉजिस्टिक्स से भी कनेक्ट कर सकते हैं कि आप ट्रांसपोर्टेशन कैसे कर रहे हैं, आपका जो वेपन्स है, आर्मी है, इन्फेंट्री है, उसको आप कैसे ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं, लैंड के थ्रू कर रहे हैं, वाटर के थ्रू कर रहे हैं, एयर के थ्रू कर रहे हैं, तो ये आप इसको हार्ड इंफ्रास्ट्रक्चर में ही डाल सकते हैं। फिर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर हो जाता है आपका फाइनेंस, कि वॉर लड़ने के लिए आपके पास फाइनेंस कैसा आ रहा है, कहाँ से आ रहा है, रेगुलर है, इनफ है कि नहीं है, उसका सोर्स क्या है, ये सारी बा-, बातें आपको फाइनेंस सेक्टर में आपको याद रखना है।
फिर नेक्स्ट आता है हमारा स्ट्रैटेजी। स्ट्रैटेजी को मैंने दो पार्ट में डिवाइड किया है, तो आप चाहे एक में ही रख सकते हैं दोनों पॉइंट को। तो स्ट्रैटेजी मतलब डिप्लोमेसी। अब डिप्लोमेसी में आपको ये देखना है कि आप अपने एनिमी को कैसे आइसोलेट करेंगे, आप कौन सी पॉलिसी अप्लाई करेंगे, डिवाइड एंड रूल करेंगे, ठीक है, या फिर और, और कोई भी पॉलिसी आप अप्लाई कर सकते हैं, जैसे रिंग फेंस पॉलिसी है, सब्सिडरी अलायंस पॉलिसी है। तो आप कौन सा पॉलिसी यूज़ कर रहे हैं, कौन सा टैक्टिक्स है, कौन सा मेथड आप यूज़ कर रहे हैं। फिर इस आप स्ट्रेटजी में हमको ये भी समझना है कि आपका स्प्रेड, जब कोई वॉर आप जीतते हैं तो क्या आप एक टेरिटरी के एक ही बार में जीत रहे हैं, एक ही वॉर से, क्या आप पूरे टेरिटरी को जीतना चाहते हैं एक ही वॉर से। कई लोग क्या होता है कि पहले एक सिंगल सा टेरिटरी जीतते हैं, फिर अपना प्लान करते हैं, कंसोलिडेट करते हैं दूसरा टेरिटरी जीतने के लिए। तो भी एक फैक्टर होता है, ग्रेजुअल एक्सपेंड कर रहे हैं आप कि एक साथ एक्सपेंड कर रहे हैं आप। फिर आपको सपोर्ट, नेक्स्ट फैक्टर है सपोर्ट। आपका सपोर्ट क्या है, एक्सटर्नल सपोर्ट है, एक्सटर्नल सपोर्ट है, इंटरनल सपोर्ट है। तो आपको ये सारी बातें याद रखना है। अब इसको हम अप्लाई करेंगे आज के हमारे क्वेश्चन में। फिर हम जब भी देखेंगे रिवोल्ट या मूवमेंट, जैसे कि ट्राइबल रिवोल्ट्स हैं, ट्राइब पीजेंट मूवमेंट हैं, तो उन सब में भी ऑलमोस्ट यही पॉइंट लगते हैं। बट उसमें आपको दो पॉइंट याद रखना है, इनको आइडियोलॉजी क्या है और उनका स्प्रेड किस किस रीजन में है, किस किस एरिया में उनका इन्फ्लुएंस है, स्प्रेड है। तो आप जब ट्राइबल और पीजेंट रिवोल्ट में देखेंगे तो ये दो पॉइंट और एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं। बाकी हम ट्राइबल और रिवोल्ट का दूसरा लेक्चर लेके आएंगे। चलिए पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। Why did the armies of British East India Company mostly comprising of Indian soldier win against the numerous and better equipped armies of the Indian rulers? तो आप इसमें रीजंस देने हैं कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी क्यों इंडियन रूलर्स के अगेंस्ट जीत जाती थी, ठीक है। तो आपको इसमें मेनली यही अप्रोच लगानी है, स्वाट एनालिसिस लगाना है। तो आप इसमें देखेंगे कि ब्रिटिश आर्मीज का कुछ स्ट्रेंथ होगा, इंडियन रूलर्स का कुछ वीकनेस होगा, ब्रिटिश के पास कुछ अपॉर्चुनिटीज़ होंगी और कुछ वो थ्रेट्स फे-, फेस कर रहे होंगे जिसकी वजह से वो अपना वो एक्सपैंड करना चाह रहे थे, अपने आप को जल्दी से जल्दी वॉर लड़ रहे थे कि अपना ये प्रेजेंस इंक्रीज़ कर पाएँ। तो चलिए देखते हैं सारे पॉइंट्स। आप ये पॉइंट यहाँ पास देख सकते हैं, वीडियो पॉज क्या करके आप ये पॉइंट्स पढ़ लीजिएगा और अप्लाई करने का कोशिश करिएगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। थ्रेड्स में आप देखेंगे कि ब्रिटिश, ब्रिटिशर के अलावा भी और भी यूरोपियन कंट्री इंडिया में आ रही थी, जैसे फ्रांस है, पुर्तगीज़ है, डच है। तो ये कहीं ना कहीं अपना ये प्रेजेंस बढ़ा रही थी इंडिया में, तो इनका डर लग रहा था, डर इंक्रीज़ हो रहा था, तो इसकी वजह से अलायंसेस भी चेंज हो रहे थे बार बार। तो कहीं ना कहीं ये ब्रिटिशर्स के मन में एक खतरा पैदा कर रही थी कि अब हमारा कहीं ना कहीं प्रेजेंस रिड्यूस हो जाएगा इनकी वजह से, तो उनको एक ये थ्रेट था, इसकी वजह से वॉर लड़ रहे थे वो। फिर अपॉर्चुनिटीज़ देखेंगे। अपॉर्चुनिटीज़ क्या थी कि इंडिया में पॉलिटिकल फ्रेगमेंटेशन ज़्यादा था, जो इंडियन रूलर्स थे उनके बीच में यूनिटी नहीं थी, ठीक है। अब देखें वीकनेस देख लेते हैं इंडिया का क्या क्या वीकनेस था।
वीकनेस देखेंगे जो नेचर ऑफ आर्मी है, ये इंफ्रास्ट्रक्चर वाले में आप जाएंगे सॉफ्ट वाले पार्ट में, तो नेचर ऑफ आर्मी क्या था, फ्यूडल नेचर ऑफ थे, सीजनल एम्प्लॉयमेंट ऑफ सोल्जर्स, regular army नहीं थे, स्किल्ड नहीं थे, इक्विप नहीं थे, डिसिप्लिन नहीं थे, तो कहीं ना कहीं इस वजह से भी इंडियंस वॉर हार जाते थे। फिर लैक ऑफ एक्सटर्नल सपोर्ट, कोई एक्सटर्नल सपोर्ट नहीं था, सब डिवाइडेड थे, तो खुद ही अपना वॉर लड़ते थे। फिर वीक मॉडर्नाइजेशन प्रोग्राम, ये भी आप देख सकते हैं हार्ड इंफ्रास्ट्रक्चर पार्ट में जो हमारे वेपन्स थे उतने मॉडर्नाइज नहीं थे। फिर यहाँ पर आप जाएंगे एम फोकस जो पॉलिसी वाले में जाएंगे तो मोर फोकस क्या था, प्रेस्टीज और करेज पे ज़्यादा फोकस रहता था इंडियन रूलर्स का, ना कि प्लानिंग पे। तो ये सारे वीकनेस हो गए। अब स्ट्रेंथ वाले पॉइंट में आप जाएंगे तो पहले इंफ्रास्ट्रक्चर वाले पॉइंट देख सकते हैं। ये देखें वेपन्स, इनका लेटेस्ट टेक्नोलॉजी बेस्ड वेपन होता था ब्रिटिशर्स का। फिर नेचर ऑफ आर्मी देखेंगे तो परमानेंट नेचर रहता था, सोल्जर स्किल रहते थे, लीडरशिप अच्छी थी, रॉबर्ट क्लाइव था, वेलेस्ली था, तो कहीं ना कहीं लीडरशिप भी इनकी अच्छी थी। और आर्मी का नेचर का ऑर्गेनाइज था, यूनिफाइड कमांड था, एक पर्टिकुलर हायरार्की फॉलो करते थे ये। फिर हमने वेपन देख ही लिया, अब देखते हैं इनका पॉलिसी क्या होता था। देख पहले फोकस देख लेते हैं। फोकस हमने डिस्कस किया था कि फोकस एक इंपॉर्टेंट फैक्टर हो जाता है, तो इनका फोकस क्या था, तो ब्रिटिशर्स का सिंपल एक फोकस था कि इनको अपना ट्रेड का प्रॉफिट इंक्रीज़ करना है, सिंगल एक इनका एम था। फिर अब देखते हैं, ये आप कनेक्टिविटी और ट्रांसपोर्टेशन वाले में यूज़ कर सकते हैं कि ब्रिटिशर्स ने लैंड और नेवल दोनों को अच्छे से यूज़ किया है अपने मिलिट्री को या फिर अपने जो वेपन्स उनको ट्रांसपोर्ट करने के लिए। अब पॉलिसीज़ में जाते हैं तो स्ट्रेटजी पॉलिसी वाले पॉइंट में हम लिख सकते हैं स्ट्रेटजी वाले में, तो इन्होंने क्या फॉलो किया, divide and rules. Ruler Indian ruler के बीच में ही डिवाइड एंड रूल पैदा कर लिया जिससे वो साथ में आना पाएँ और ये इनको आसानी से हरा सके। फिर उन्होंने सब्सिडरी अलायंस भी किया जिससे अलग अलग कर सके इनमें इसको, ring of ring of fire policy का यूज़ किया, ठीक है। फिर ग्रेजुअल एक्सपेंशन उन्होंने किया, एक ही साथ में पूरे देश को जीतने का कोशिश नहीं किया, थोड़ा थोड़ा करके जीतने का ट्राई किया, प्लान था इनका एक। और एक्सटर्नल सपोर्ट में आप देखेंगे जो हमारा फैक्टर था यहाँ पर देखिए क्या था हमारा एक्सटर्नल सपोर्ट। सपोर्ट में इनको ब्रिटिश पार्लियामेंट और क्राउन से डायरेक्ट सपोर्ट था। कोई भी इशू आता था, फंडिंग का हो, आर्मी का हो, प्लानिंग का हो, तो ब्रिटिश पार्लियामेंट कहीं ना कहीं डायरेक्टली इन्वॉल्व थी। तो ये सारे पॉइंट्स हम देख सकते हैं स्ट्रेंथ में। तो आप जब इस दोनों मेथड फैक्टर्स को आप ध्यान में रखेंगे और स्वैट एनालिसिस को लगाएंगे तो आराम से बारह पंद्रह पॉइंट आप आसानी से जनरेट कर सकते हैं। फिर हमने दूसरा क्वेश्चन लिया हुआ है, why why the English succeeded against against other European powers. तो आप इसी अप्रोच को इसमें अप्लाई करिएगा, मैंने अप्लाई नहीं किया है, आप ये पॉइंट पढ़ लीजिएगा आराम से और इन सारे पॉइंट्स को अप्लाई करिएगा इस मेथड में, ठीक है।
चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन मेनली हमारे रिलेटेड है पानीपत से कि पानीपत में ही क्यों इतने सारे बैटल लड़े गए, ठीक है ना। The third battle of Panipat was fought in 1761, why so many empire seeking battles fought at Panipat. तो ये MAINS में आ चुका है क्वेश्चन। तो आपको इसको समझना है, पहले आप ये पॉइंट्स पढ़ लीजिएगा अच्छे से, पढ़ लेना आप अच्छे से, फिर इसको हम अप्लाई करते हैं। तो हमने क्या किया हुआ है, एक मेथड अप्लाई किया हुआ है। अब पानीपत क्या है, एक लोकेशन है, ठीक है, और ये हम बैटल है ये। तो मैंने इन दो कीवर्ड को उठाया हुआ है, बैटल को और लोकेशन को। तो आप जानते हैं लोकेशन में कुछ ना कुछ एक फीचर होता है, कुछ इसका फिजिकल फीचर होगा, क्लाइमेटिक फीचर होगा, इकोनॉमिक फीचर होगा और कुछ ना कुछ इसका पॉलिटिकल फीचर्स भी होगा। तो इसी को हमने यहाँ पास लिया है, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, फिजिकल और क्लाइमेटिक फैक्टर्स हमने लिया हुआ है। और फिर बैटल या वॉर में ले सकते हैं, कुछ का रीज़न होता है, पॉलिटिकल रीज़न होता है, इकोनॉमिक रीज़न होता है। तो इन्हीं ने हमने चार पॉइंट हमने इन दो कीवर्ड से चार फैक्टर बना लिए हैं और इन्हीं से हमारा आंसर निकल आएगा। तो पहले हम देख लेते हैं कि लोकेशन बेसिस पे क्लाइमेटिक फैक्टर्स, ठीक है ना। तो सबसे पहला क्लाइमेटिक फैक्टर है रेनफॉल ड्यूरेशन कम होना चाहिए, क्योंकि वॉर का लेंथ क्या हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है। मान लीजिए कभी कभी वॉर छः महीने तक चलते हैं, आठ महीने तक चलते हैं, एक साल तक चलते हैं, तो इस सिचुएशन में आपका जो टाइम ड्यूरेशन ज़्यादा हो गया तो वॉर का पीरियड अच्छे से कंटिन्यू रह पाए, वॉर अच्छे से कंटिन्यू हो पाए, उसके लिए आपको क्या होना चाहिए कि रेनफॉल का ड्यूरेशन कहीं ना कहीं लम कम होना चाहिए। इसी वजह से क्या होगा, फाइट करने में आसानी होगी। फिर दूसरा क्या होता है कि जो लोकेशन है कहीं ना कहीं ओपन फ्लैट होना चाहिए। अगर मान लीजिए ऊबड़ खाबड़ है या फिर माउंटेन है, हिल है, वैली है, तो आप अच्छे से अपने एलिफेंट्स है, इन्फेंट्री है, उनको कहीं ना कहीं अच्छे से आप डिप्लॉय नहीं कर पाएंगे। आपको कहीं ना कहीं आपको वेपन्स ले जाने में, आर्मी ले जाने में दिक्कत होगी। तो जो लोकेशन है उसका फ्लैट होना चाहिए और ओपन होना चाहिए, आ, आपको आ, आ, आने जाने में आसानी होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपको इंटर ही नहीं कर पा रहे उस लोकेशन में आप। फिर दूसरा स्ट्रेटजिक लोकेशन। स्ट्रेटजिक लोकेशन मतलब इसका कनेक्टिविटी अच्छा होना चाहिए। तो पानीपत में क्या था कि ग्रांड ट्रंक रोड थी, वहाँ से जाती थी, तो कनेक्टिविटी कहीं ना कहीं ईजी हो जाता था, इन्वेजन करने में आसानी होती थी, प्राइमरी, प्राइमरी रूट हो जाता था इन्वेजन का वो, ठीक है। तो हमने लोकेशन वाला पॉइंट देख लिया। अब इकॉनमी वाले पॉइंट में देख लेते हैं कि जब वॉर होता है तो उस समय हमको कहीं ना कहीं वॉरफेयर मटेरियल्स की ज़रूरत पड़ती है, तो उसको बनाने के लिए हमको आर्टिशंस और स्मिथ चाहिए। तो पानीपत के आसपास ही दिल्ली था, तो दिल्ली में अच्छे आर्टिसन और स्मिथ थे जो कि बहुत ही बेटर क्वालिटी का वॉरफेयर मटेरियल बनाते थे। तो कहीं ना कहीं अगर सप्लाई कम हो जाती है तो वहाँ से हम आसानी से पूरी कर सकते हैं।
ठीक है, तो एक फैक्टर हो गया, इकोनॉमिक फैक्टर देख सकते हैं। अब देखेंगे पॉलिटिकल फैक्टर। अब पॉलिटिकल फैक्टर में सबसे बड़ी बात है कि जब आप लोकेशन आप चूज़ करते हैं तो दोनों पार्टीज़ मिलके चूज़ करती हैं, तो ये ध्यान दिया जाता है कि जो लोकेशन है वो न्यूट्रल होना चाहिए, किसी एक पार्टी का इन्फ्लुएंस नहीं हो कि एक ही पार्टी का इन्फ्लुएंस है दूसरे पार्टी का इन्फ्लुएंस ही नहीं है। तो कहीं ना कहीं एक हमको एक न्यूट्रल ग्राउंड चाहिए होता है वॉर करने के लिए। तो पानीपत एक न्यूट्रल ग्राउंड था, आप देख सकते हैं पास पानीपत था। फिर जो पानीपत का लोकेशन था तो ये बहुत छोटे छोटे किंगडम्स के पास में था। देखिए राजपुताना था, यहाँ था, अवध है, दुर्रानी एम्पायर, तो इनके बीच में ही ये कहीं ना कहीं पानीपत होता था। तो ये जब ये पानीपत ये छोटे छोटे एम्पायर हैं ये, तो कहीं ना कहीं एक दिल्ली को जीतने के लिए आपस में ये लड़ते रहते थे, क्योंकि एक दिल्ली बहुत इंपॉर्टेंट लोकेशन हो जाता है अगर इंडिया में आपको रूल करना है। आप ये देख सकते हैं कि proximity to Delhi seat of importance था, पावरफुल डायनेस्टी यहाँ रूल करती थी, तो कहीं ना कहीं अपना हेजेमनी मेंटेन करने के लिए दिल्ली को सब जीतना चाहते थे, तो कहीं ना कहीं पानीपत के आसपास ही वॉर हुआ करता था। तो आसानी से हमने देख लिया कितने सारे पॉइंट जनरेट हो गया। ये दस मार्क्स का क्वेश्चन आया था, तो आठ दस सात आठ पॉइंट आसानी से इस मेथड से आपको जनरेट हो जाएंगे। ठीक है, और भी क्वेश्चन हम हिस्ट्री के लाते रहेंगे दूसरी अप्रोचेस के थ्रू, आप इनको प्रैक्टिस करते रहिए। मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.